Brij's Rasoi में आपका स्वागत है। Aaj mai chana dal aur moongfali ki chutney की recipe share करने वाली हूँ और इस चटनी को हम dosa, idli, bada और uttpum के साथ खाते हैं। बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही tasty बनती है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज़ साथ के साथ लाइक कर दीजिए। तो chana dal और मूंगफली ki chutney बनाना शुरू करते हैं। तो चटनी के लिए मैंने ले लिया है एक cup chana dal और आधा cup इसमें मूंगफली है और नमक स्वाद के अनुसार लेंगे, आधा चम्मच साबुत जीरा लेंगे, करी पत्ता है और इसको हम धो लिए हैं और अदरक का टुकड़ा है, इसके छिलके निकाल लिए हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा है और दो हरी मिर्च का यूज़ किए हैं। एक चम्मच इसमें काला सरसों का यूज़ किए हैं। एक साबुत हरी मिर्च है, एक साबुत लाल मिर्च है, एक चौथाई छोटा चम्मच हींग का यूज़ किए हैं और एक नींबू है, इसका जूस हम निकाल लिए हैं। दो बड़ा चम्मच Refined Oil का यूज़ करेंगे। अब हम मूंगफली को रोस्ट कर लेंगे। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई गर्म कर देंगे। कढ़ाई जब गर्म हो जाए तो मूंगफली डाल देंगे और इसको बराबर चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। इस तरह से ये चटकने लगा है मूंगफली। अब हम इसको निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब इसी कढ़ाई में हम चना दाल को भी रोस्ट कर लेंगे। चना दाल को भी ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है, लाइट ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। इस तरह से भून लेंगे, इसमें से खुशबू आएगा भूनने का, तब हम इसे निकाल लेंगे। इस तरह से भून गया है, लाइट ब्राउन भून गया है ये। अब हम इसको निकाल लेते हैं और इसको ठंडा करते हैं और मूंगफली के छिलके को इस तरह से निकाल के अलग कर लेंगे। मूंगफली को छिलके निकाल लिए हैं। अब हम चटनी तैयार कर लेंगे। अब जार में हम चना दाल को डाल देंगे और मूंगफली को डाल देंगे और इसमें साबुत जीरा डाल देंगे और हरी मिर्च तोड़ के डाल देंगे। हरी मिर्च की जगह हम लाल मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं और अदरक को काट करके डाल देंगे, Curry leaves को डाल देंगे और नमक स्वाद के अनुसार लेंगे। नमक और मिर्च अपने स्वाद के अनुसार लेंगे। और इस तरह से चटनी पानी डाल करके हम पीस लिए हैं। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई गरम करेंगे। जब कढ़ाई गरम हो जाए तो इसमें दो बड़ा चम्मच Refined Oil डालेंगे। जब ऑयल गरम हो जाए तब इसमें हम सरसों डाल देंगे, साबुत लाल मिर्च डालेंगे और हींग डालेंगे। कुछ सेकंड के बाद जब फ़ौरन चटक जाए तब हम इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और करी पत्ता इसमें डाल देंगे और इसे थोड़ा देर के लिए हम भून लेंगे। और ये भून चुका है। अब हम गैस ऑफ करते हैं और इसको अब हम चटनी के ऊपर इस तड़के को फैला लेंगे और इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अगर चटनी गाढ़ी है तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और इसमें नींबू का जूस डाल देंगे। नींबू का जूस के जगह हम दही का भी यूज़ कर सकते हैं या हम इमली का पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो chana dal और मूंगफली ki chutney बन करके तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और कैसी बनी है अपनी एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। और ये चटनी की recipe आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी ऐसे आने वाले recipe के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.